नमस्कार बच्चों, मेरा नाम प्रदीप सिंह भाटिया है और आज हम ग्यारहवीं कक्षा के अर्थशास्त्र का छठा अध्याय ग्रामीण विकास अर्थात गाँव का विकास पढ़ेंगे। हम सब जानते हैं कि भारत में अधिकतर निर्धन, गरीब देशवासी गाँव में रहते हैं और वहाँ उन्हें जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ भी उपलब्ध नहीं हो पाती। ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की आजीविका का मुख्य साधन कृषि है। गाँव में आप देखेंगे तो हर दूसरा परिवार कहीं ना कहीं कृषि में लगा हुआ है, अर्थात अधिकतर लोग कृषि पर निर्भर है। प्रत्येक परिवार में आप देखेंगे तो कोई ना कोई व्यक्ति किसान जरूर है। सरकार के कई विकास कार्यों में एक प्रमुख कार्य ग्रामीण विकास है, अर्थात गाँव का विकास। ग्रामीण विकास के अंतर्गत सरकार उन बातों पर ध्यान केंद्रित करती है जो ग्रामीण क्षेत्र में विकास कर सकते हैं, जिनसे गाँव में विकास हो सकता है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था का विकास हो। इसके अंतर्गत कई मुख्य मुद्दे आते हैं जिन पर ध्यान देने की आवश्यकता है, जैसे गाँव में मानवीय संसाधनों का विकास। गाँव में मानवीय संसाधनों का विकास का अर्थात मतलब क्या हुआ कि गाँव में रहने वाले लोगों को तकनीकी ज्ञान देना, गाँव में रहने वाले लोगों की उत्पादकता, उत्पादन क्षमता में वृद्धि करना, उनकी साक्षरता में वृद्धि करना, उन्हें साक्षर बनाना, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना, भूमि सुधार, कृषि संसाधनों का विकास, गरीबी दूर करना, कृषि के लिए बिजली, सिंचाई व्यवस्था, ऋण सुविधाएँ यानी कि उधार उपलब्ध कराना, गाँव की सड़कों को शहरी सड़कों के साथ मिलाना। यह कई ऐसे मुद्दे हैं जो एक अर्थव्यवस्था में बहुत ज़रूरी हैं। यदि गाँव में तरक्की करनी है तो इन सभी क्षेत्रों के बारे में ध्यान देना होगा। हमने देखा है कि पिछले कई वर्षों में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का योगदान लगातार कम होता जा रहा है।
लेकिन कृषि क्षेत्र में लोगों की जो निर्भरता है उसमें कोई गिरावट नहीं आई, वह उतनी ही है लगभग। लेकिन कृषि क्षेत्र की उत्पादकता वह लगातार प्रतिवर्ष घटती जा रही है। शायद इसका कारण सार्वजनिक निवेश में कमी होना है, मतलब कि सरकार की योजनाओं की कमी होना है। सरकारी क्षेत्र को ग्रामीण क्षेत्रों में विकास करने के लिए हस्तक्षेप जरूरी है। अब मैं आपको ग्रामीण क्षेत्रों में यानी गांव में ऋण की स्थिति के बारे में बताता हूं। किसान को अपनी फसल के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। कृषि क्षेत्र में किसानों को ऋण बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि खेती के लिए किसान को बीज चाहिए, रसायन चाहिए, औजार चाहिए, बिजली चाहिए, पानी चाहिए और इसके लिए किसान को कहीं ना कहीं धन की ज़रूरत पड़ती है, पैसे की ज़रूरत पड़ती है। अब फसल को बीजने से लेकर फसल के तैयार होने में बहुत लंबी अवधि होती है। किसान आज फसल बीजता है, उसके बीजन में किसान का व्यय होता है और किसान उस फसल को बाजार में बेचकर अपना लाभ कमाएगा, उस लागत को पूरी करेगा, परंतु इसमें बहुत अधिक समय लगता है। लेकिन इस बीच में किसान को अपने परिवार की मूलभूत आवश्यकताओं को तो पूरा करना है। अपने घर में राशन, खाना, बच्चों की ज़रूरतें पूरी करना, कई चीज़ों के लिए किसान को पैसे की ज़रूरत पड़ती है। सरकार द्वारा निरंतर यह प्रयास किया जाता है कि किसान को आसानी से ऋण मिल सके। सरकार ऐसी नीतियां भी बनाती है कि फसल बोने के समय किसान को ऋण दे दिया जाए और जब वह किसान अपनी फसल को बाजार में बेचेगा और जो उसे धन प्राप्त होगा उस धन से वह सरकार या बैंक का ऋण चुका देगा। किसान को अपनी फसल बेचने से जो भी पैसा मिलता है, धनराशि प्राप्त होती है, उसमें बहुत लंबा समय लग जाता है।
हमने देखा है कि स्वतंत्रता के समय बड़े-बड़े महाजन, व्यापारी कहीं ना कहीं भूमिहीन या छोटे जो किसान हैं उन्हें ऊंची ब्याज दर पर ऋण देते थे और खातों में हेराफेरी करते थे। कहीं ना कहीं छोटे किसानों की भूमि यह बड़े किसान हथिया लेते थे। भारत में सन उन्नीस सौ उनसठ में सामाजिक बैंकिंग आरंभ हुआ, जिसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों के लिए धन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए कदम उठाए गए। किसान की ऋण की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सरकार ने कई योजनाएं बनाई, कई बैंकों का निर्माण किया, कई बैंकों की स्थापना की, ताकि किसान को आसानी से कम से कम ब्याज दर पर ऋण मिल पाए, जिससे कि किसान कहीं ना कहीं जो महाजन या बड़े जमींदार, बड़े किसान होते थे, वह छोटे किसानों का शोषण करते थे, तो वह शोषण कहीं ना कहीं बंद हो जाएगा। उन्नीस सौ बयासी में सरकार ने राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, इसे नाबार्ड कहते हैं, इसकी स्थापना की थी। यह बैंक एक प्रकार से कृषि क्षेत्र का केंद्रीय बैंक है। जैसे भारत का केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक, ऐसे ही कृषि क्षेत्र का केंद्रीय बैंक नाबार्ड है, जो कृषि क्षेत्र के लिए किसानों को कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराता है। नाबार्ड के अंतर्गत कई छोटे-छोटे बैंक आते हैं। नाबार्ड इन छोटे-छोटे बैंकों को कई प्रकार की योजनाओं को लागू करने के लिए कहता है। आज कई ग्रामीण बैंक सरकार द्वारा स्थापित किए गए हैं, जैसे क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भूमि विकास बैंक, ऐसे कई बैंक हैं जिनकी स्थापना सरकार द्वारा की गई है, जो कि कम ब्याज दर पर किसान को ऋण देते हैं, उधार देते हैं। किसानों को समय पर ऋण ना मिल पाना भी किसानों के पिछड़ेपन और गरीबी का एक मुख्य कारण है।
किसान जब भी अपनी फसल बोता है तो उसे उसी समय धन की, पैसे की आवश्यकता होती है। यदि किसान को उस समय पैसा नहीं मिलेगा तो वह फसल बेकार हो जाएगी। किसानों को कई समय अवधियों के लिए सरकार ऋण देती है, जैसे ट्रैक्टर खरीदने के लिए, भूमि खरीदने के लिए, औजार खरीदने के लिए। इसे दीर्घकालीन यानी लंबे समय का ऋण कहते हैं, क्योंकि ट्रैक्टर, भूमि, औजार ये बहुत महँगे आते हैं और किसान इनका भुगतान, ऋण का भुगतान धीरे-धीरे बहुत लंबे समय तक करता है। इसी प्रकार कुआँ खोदने के लिए, छोटी मशीन खरीदने के लिए मध्यकालीन ऋण की आवश्यकता होती है, जिसे किसान जल्दी चुका देता है। और बीज, खाद, उर्वरक, यंत्र खरीदने के लिए अल्पकालीन ऋण की आवश्यकता होती है। अर्थात अल्पकालीन ऋण वह जो तकरीबन किसान एक या दो साल में उस ऋण को चुका देता है। गाँव में ऋण के लिए कई स्रोत हैं। इन्हें मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, जैसे संस्थागत स्रोत और गैर संस्थागत स्रोत। गैर संस्थागत स्रोत के अंतर्गत गाँव में रहने वाले बड़े-बड़े व्यापारी, महाजन, बड़े जमींदार आते हैं, जो किसानों को अधिक ब्याज दर पर उधार देते हैं, ऋण देते हैं। भारत में आज़ादी के समय तक यही सब लोग किसानों को किसी न किसी रूप में ऋण देते थे और उनका शोषण करते थे। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से उनकी भूमि हथिया लेते थे। समय बीतते बीतते सरकार ने संस्थागत स्रोत, संस्थागत क्षेत्र बनाए। संस्थागत क्षेत्रों के अंतर्गत कई प्रकार के सरकारी बैंक, सरकारी समितियाँ आती हैं। वाणिज्य बैंक भी कहीं ना कहीं किसानों को ऋण देता है। आज बहुत से संस्थागत क्षेत्र हैं जहाँ से, अर्थात बैंक, जहाँ से एक किसान आसानी से ऋण ले सकता है। लेकिन कई बार किसान को अपनी निजी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए गैर संस्थागत क्षेत्र, अर्थात महाजन या बड़ा किसान, उनसे ऋण लेना पड़ता है, जो आज भी इनसे बहुत अधिक ब्याज दर वसूल करते हैं। सन उन्नीस सौ उनसठ में व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, जिसके अंतर्गत 14 बैंक आते हैं। भारत के कई गांवों में सहकारी बैंक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। यह कई परिवारों द्वारा मिलकर बनाया गया एक प्रकार का बैंक है, एक प्रकार का। आप एक उदाहरण से समझिए, एक गाँव में 100 परिवार हैं और उन्होंने एक ऐसे ही छोटी सी संस्था खोल ली। प्रत्येक परिवार हजार रुपए जमा करवाता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि उस संस्था के पास अब एक लाख रुपए हो गए। अब यदि गाँव में, अर्थात उन 100 परिवारों में से किसी परिवार को कुछ धनराशि की जरूरत पड़ती है, तो वह उस संस्था अर्थात उस एक लाख रुपए में से धनराशि ले सकता है और बैंक द्वारा निर्धारित ब्याज दर से भी कम ब्याज दर वह उस संस्था को देगा, जिससे कहीं ना कहीं कुछ समय पश्चात उस संस्था के पास एक लाख रुपए से अधिक धनराशि हो जाएगी। और वह बहुत आसान किश्तों पर भी उस संस्था को यह धन लौटा सकता है। कई क्षेत्रों में, कई गांवों में इस प्रकार की संस्था स्वयं गाँव द्वारा, गाँव के मुखिया द्वारा चलाई जाती है। इसे स्वयं सहायता समूह कहते हैं। आज लगभग इस समूह में 6 करोड़ महिला सदस्य हैं पूरे भारत में।
और कई महिला सदस्य स्वरोजगार के लिए इस संस्था से ऋण लेती हैं, जिससे वो लघु उद्योग खोल लेती हैं, जो एक परिवार में सभी संचालित भी कर लेते हैं। इसका फायदा ये है कि भारत में कहीं ना कहीं महिलाओं का सशक्तिकरण हुआ, उसमें बहुत अधिक सहायता मिली। अब मैं आपको नाबार्ड के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत के केंद्रीय बैंक यानी भारतीय रिजर्व बैंक ने ग्रामीण क्षेत्रों में साख के सुधार के लिए एक कमेटी बनाई थी और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट 1981 में दी। सरकार को उस कमेटी की सभी बातें सही लगी। सरकार को लगा कि इस कमेटी के आधार पर कहीं ना कहीं ग्रामीण क्षेत्रों का विकास हो सकता है। तब 1982 में सरकार ने नाबार्ड नाम से एक संस्था बनाई। मैंने अभी आपको बताया कि यह संस्था एक प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों के बैंकों का केंद्रीय बैंक है। अभी हमने कृषि क्षेत्र में ऋण के बारे में पढ़ा। अब मैं आपको कृषि विपणन, विपणन का मतलब बाजार, कृषि बाजार के बारे में बताऊंगा। आज शहरों में या गांवों में लोग अनाज, फल, सब्जी, दूध, मतलब रोजमर्रा की चीज़ों का उपभोग करते हैं। अब आप सोचिए कि अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग क्षेत्रों से होते हुए यह सभी चीज़ें हम तक पहुंचती कैसे हैं? वास्तव में इनका एक बाजार होता है। स्वतंत्रता के समय तक तो किसानों को उनकी फसल का सही मूल्य भी नहीं मिल पाता था, क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता था कि जो उनकी फसल है उसका बाजार मूल्य क्या है। बाजार उस समय होते नहीं थे या फिर गांव से बहुत दूर होते थे, परिवहन के, संचार के साधन नहीं होते थे। इसी कारण से बड़े-बड़े किसान, साहूकार छोटे किसानों से अपनी मनमर्जी पर या कम दाम पर अनाज खरीद लेते थे।
अब किसान के लिए एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि वह अपनी फसल का भंडारण कहाँ करे। उस समय तक भंडारण की सुविधा नहीं होती थी, इसलिए सरकार को बड़े व्यापारियों को नियंत्रित करने के लिए कृषि के क्षेत्र में, कृषि बाजार में हस्तक्षेप करना पड़ा, कृषि बाजार में आना पड़ा। कृषि विपणन यानी कृषि बाजार होता क्या है? कृषि बाजार के अंतर्गत फसल कटाई के बाद इकट्ठा करना, उसकी पैकिंग करना, उसका भंडारण करना, उसे एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना, मंडियों में उसकी उपलब्धता करना, प्रत्येक फसल की कीमत तय करना, ये सभी क्रियाएं आती हैं। इसके अतिरिक्त भी कई क्रियाएं कृषि बाजार में आती हैं। कृषि बाजार के कहीं ना कहीं कुछ दोष भी हैं, जैसे आज भी कहीं ना कहीं इतने अधिक भंडार गृह नहीं है कि तो होता क्या है, किसान की फसल वो बाजार में बेचता है, लेकिन सरकार के पास इतने भंडारण ना होने के कारण वह फसल का बहुत बड़ा भाग खराब भी हो जाता है। कई बार होता है बरसात के कारण खराब हो गई फसल, तैयार फसल। किसान और उपभोक्ताओं के बीच बहुत बड़ी संख्या में बिचौलिए होते हैं, आज भी हैं, जो बहुत से काम करते हैं और बहुत अधिक लाभ कमाते हैं। आज भी कहीं ना कहीं किसान को उसकी फसल का अगर दस रुपए मिलता है तो बाजार में उपभोक्ता उस फसल को पचास रुपए में खरीदता है, मतलब कि चालीस रुपए कहीं ना कहीं इन बिचौलियों के पास जाते हैं। सितंबर 2020 में सरकार ने एक अध्यादेश लोकसभा और राज्यसभा में पारित किया, जो कहीं ना कहीं किसानों के लाभ के लिए है। आने वाले समय में किसानों को इसका बहुत अधिक लाभ प्राप्त होगा। यह दीर्घकालीन लाभ प्रत्येक किसान, प्रत्येक किसान के परिवार को मिलेगा। कहीं ना कहीं उपभोक्ताओं का और किसान दोनों का ही शोषण होता रहा है। उपभोक्ताओं को अधिक दाम देना पड़ा, लेकिन वह अधिक दाम कहीं ना कहीं किसान के पास नहीं गया और किसान को कम दाम मिला। तो बीच में यह बिचौलिए बहुत अधिक धनराशि कमा लेते हैं, बहुत अधिक लाभ कमा लेते हैं।
आज भी परिवहन, संचार की उतनी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं हैं, परंतु हम आशा करते हैं कि आने वाले समय में संचार, परिवहन की सुविधाओं में बहुत अधिक सुधार होगा और कृषि क्षेत्र में अधिक लाभ मिलेगा। कृषि बाजार प्रणाली को सुधारने के लिए सरकार द्वारा कई उपाय किए गए, जैसे नियमित मंडियाँ स्थापित की गई। इन मंडियों में सरकारी अधिकारी, किसान और व्यापारी तीनों शामिल होते हैं और कोशिश की जाती है कि पूरी पारदर्शिता रखी जाए। आज भारतीय खाद्य निगम द्वारा गेहूँ और चावल की सुरक्षित भंडारों का रखरखाव किया जाता है। देश में कृषि बाजार व्यवस्था में सुधार लाने के लिए सरकार ने न्यूनतम समर्थन कीमत के रूप में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया था। यह न्यूनतम समर्थन कीमत होती क्या है? जैसे एक किसान ने फसल बोई और उस फसल में प्रति किलो दस रुपए लागत आती है, तो कहीं ना कहीं किसान यह सोचता है कि जब वह बाजार में बेचने जाए तो उसे दस रुपए से अधिक प्राप्त हो। तो सरकार प्रत्येक किसान के लिए एक न्यूनतम कीमत तय कर देती है कि आपको आपकी फसल का प्रति क्विंटल, मैंने आपको प्रति किलो का उदाहरण दिया, प्रति किलो पंद्रह रुपए अवश्य मिलेंगे। परंतु अगर आपको खुले बाजार में आपकी फसल का कोई बीस रुपए या पंद्रह रुपए से अधिक देता है तो आप बेच सकते हैं। इससे किसानों को बहुत अधिक लाभ हुआ। अब किसान आश्वस्त है कि उसकी फसल का कम से कम पंद्रह रुपए तो सरकार देगी ही। यह न्यूनतम कीमत बहुत अच्छी प्रणाली है। कई और माध्यम भी हैं बाजार में जिससे किसानों को बहुत अधिक लाभ हुआ, जैसे अपनी मंडी। अपनी मंडी ये बाजार एक नाम है और यह मंडी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में है। एक है हदासपुर मंडी, यह पुणे में है। एक रायथू बाजार जो आंध्र प्रदेश में है, जहां सब्जियों और फलों का क्रय विक्रय होता है। इसी प्रकार उझावर मंडी भी है तमिलनाडु में। कई प्रकार की ऐसी मंडियां सरकार द्वारा बनाई गई हैं। कई राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय कंपनियां भी किसानों से प्रत्यक्ष रूप से फसल खरीद लेती हैं।
इसके अतिरिक्त तमिलनाडु में एक योजना चली जिसका नाम था तनवा। इस परियोजना में गांव में महिलाओं को कृषि तकनीकों का प्रशिक्षण दिया गया और महिलाओं ने अपनी छोटी सी बचत से कई काम खोले, कई कुटीर उद्योग खोले, जैसे टोकरी बनाना, गुड़िया बनाना, साबुन बनाना, मशरूम की खेती। इससे परिवारों की आय में भी वृद्धि हुई और वो काम करने के लिए प्रोत्साहित हुए। आशा करता हूँ आज आपको ग्रामीण विकास के बारे में बहुत कुछ पता लगा होगा।